वैसे तो बैंकों को चूना लगाना बच्चों का खेल नहीं, फिर कैसे कुछ बिजनेसमैन करोड़ों की हेराफेरी कर देते हैं और बैंक को इसकी भनक तब लगती है जब उसकी बैंड बज चुकी होती है। अगर आपको कहा जाए कि 7 बैंकों से जुड़े ताजा घोटाले के आरोपी विक्रम कोठारी ने बस दो तरीके से बैंकों को बेवकूफ बनाया तो आप क्या कहेंगे? फर्जीवाड़े की जांच में जुटी CBI की FIR रिपोर्ट तो कुछ ऐसा ही कहती है। बैंक ऑफ बड़ौदा की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए CBI और ED के साथ IT भी जांच में जुटी है। FIR के अनुसार विक्रम कोठारी ने दो तरीके से बैंकों को चूना लगाया था और वो भी फिल्मी अंदाज में। पहला तरीका, विक्रम कोठारी ने विदेश से सामान आयात करने के नाम पर बैंकों से एडवांस में लोन लिया। असल में कुछ आयात करने के बजाय कंपनी ने सिर्फ कागजों पर सामान मंगवाया। पैसे का ट्रांसफर दिखाकर बैंकों को बेवकूफ बनाने के लिए पर्याप्त कागजी कार्रवाई पूरी होते ही वो सारा पैसा रोटोमैक कंपनी में वापस आ जाता था। दूसरा तरीका, आयात के साथ ही निर्यात करने में भी कंपनी ने फ्रॉड किया। FIR रिपोर्ट के बारे में मिल रही जानकारी के मुताबिक आयात के साथ ही निर्यात का ऑर्डर दिखाकर भी बैंकों से लोन लिया जाता था। निर्यात करने के बजाय कंपनी सिर्फ पैसे को दूसरी कंपनी में ट्रांसफर कर देती थी। यह सिलसिला 2008 से चल रहा था। ऐसे में वित्तीय जानकार इसे विक्रम कोठारी का बेहद चालाकी भरा कदम बता रहे हैं। जानकारों ने इस सिलसिले में एक मजेदार बात बताई है जिसकी शायद आपको भी जानकारी नहीं हो। भारत और दूसरे देशों में ब्याज दर में फर्क के आधार पर सिर्फ निवेश करके कमाई किया जा सकता है। ऐसे में आपकी पूंजी बिना किसी काम के आपको मुनाफा देती है। जानकार मानते हैं कि विक्रम कोठारी ने बैंकों का पैसा भारत में लगने वाले ब्याज पर उठाया, विदेश में और ज्यादा ब्याज पर निवेश किया और मुनाफा कमाया। बता दें कि पीएनबी में 11,400 करोड़ रुपए का घोटाला सामने आने के कुछ ही दिन बाद रोटोमैक पेन बनाने वाली कंपनी के मालिक विक्रम कोठारी पर करीब 3,700 करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप लगे हैं, जिसकी जांच में 3 एजेंसियां जुटी है और कोठारी फिलहाल हिरासत में है। India News Viral की रिपोर्ट।